आने वाले दिनों में JP Power कहां पर momentum continue करता हुआ नजर आएगा उसके बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग एक option trader है और option trading करते हैं तो आप लोगों को stock options, nifty bank, nifty के सारे levels आप लोगों को हमारे telegram channel पर free of cost provide होते ह तो telegram channel का link के description में दिया हुआ है, वहाँ से जाके join कर सकते हो, आप चलिए बात कर लेते हैं, यहाँ पाज JP Power किस तरीके से momentum कर रहा है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को one day के time frame पर लेके चलना चाहूँगा, one day के time frame पर देखोगे तो आप लोगों को एक चीज समझ में आ हुआ है, तो आभी देखोगे JP Power ने कहीं न कहीं 8 रुपए 70 पैसे के level को clear cut breakout किया है, और chances are very high की market फिर यहाँ से एक upside rally continue करता हुआ नजर आ सकता है, अब चलिए मैं आप लोगों को one hour के time frame पे लेके चलना चाहूँगा, one hour के time frame पे देखेंगे तो अब पिछले कई दिनों स JP Power यहाँ पर 10 रुपए 5 पैसे के आसपास एक resistance create करता हुआ market नजर आ रहा है, यह कौन सा level है, यह है 10 रुपए 5 पैसे का level, यहाँ पर देखोगे market दो बार आया, in fact कल के दिन को लेके 3 बार market ने इसी level पर resistance face करता हुआ नजर आया है, तो जब तक market यहाँ पर 10 रुपए 5 प पैसे के उपर निकल जाता है, तो definitely आप लोग यहाँ पर call side की position, अगर आप option trade करते हैं, तो नहीं तो आप लोग अगर swing trade करते हैं, तो यहाँ पर आप लोग JP Power को buy कर सकते हो, और जिन लोगों ने buy करके रखा है, वो लोग चाहे profit बुक कर सकते हैं, बहुत यह अच्छे level प 15 पैसे, 10 रुपे, 20 पैसे के आज पास जाए, तो वहाँ से आप लोग JP Power को buy कर सकते हो, तो अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, अभी तक टेली ग्राम चैनल को join नहीं कर रखा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिद, जय भारत